अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लेसन नंबर सोलह, बीरबल। आज मैं आपको बीरबल का लेसन पढ़ाने जा रही हूँ। बीरबल का नाम, का जन्म ब्राह्मण कुल में हुआ था। वह कालपी के रहने वाले थे। वे बहुत बुद्धिमान व हाजिर जवाब थे। उनके पास हर बात का उत्तर था। वे पल भर में हर समस्या को सुलझा देते थे। वे अकबर के नौ रत्नों में से एक थे। एक बार बादशाह अकबर के दरबार में बैठे थे कि एक कारीगर ने बहुत सुंदर रेशमी चादर उन्हें भेंट की। उसका रंग सोने जैसा था। उस रंग, उस पर रंग बिरंगी फूल बने थे। उसे पाकर बाहर बादशाह बहुत प्रसन्न हुए और उसे वहीं पर खोलकर देखा। ध्यान से देखने पर बादशाह को लगा कि यह चादर शरीर से जरा सी छोटी है। तब उन्हें एक बात सूझी। उन्होंने वहीं दरबार में अपना सोने का पलंग मंगवा लिया और कारीगर से बोले, देखो भाई, मैं इस पलंग पर लेटता हूँ, चादर मेरे ऊपर ओढ़ा दो। जब अकबर लेट गए तो कारीगर ने उन्हें चादर ओढ़ाई, परंतु बादशाह के पाँव खुले रह गए। पाँव ढके तो फिर सर सिर खुला खुल गया। बादशाह ने कारीगर से कहा, अगर तुम छोड़ो, तुम तो एक केवल शिल्पी हो। इस दरबार में बड़े बड़े विद्वान बैठे हुए हैं, उन्हें यही काम करने दो। आओ भाई, यह चादर इस तरह मेरे ऊपर डाल दो कि मेरा मेरे शरीर का कोई अंग खुला खुला न रहे। कारीगर ने बादशाह को क्या भेंट किया? एक सुंदर सी रेशमी चादर। बादशाह ने उसको ओढ़ लिया तो फिर क्या, पैर पे रखा तो सिर खुल गया और सिर पर रखा तो पैर खुल गया। अब देखते हैं आगे क्या होता है। एक दरबारी आगे आया, उसने प्रयत्न किया मगर परिणाम वैसा ही। सिर ढकते ही पाँव खुले, पाँव ढकते ही तो सिर पर चादर नहीं। बादशाह ने गुस्से से कहा, यह काम तुम्हारे बस का नहीं, हटो यहाँ से, किसी दूसरे आदमी को आने दो। दूसरा दरबारी आया, फिर तीसरा दरबारी आया, फिर चौथा। यह सब बीरबल ने बहुत झला झला करते थे और हमेशा कोशिश किया करते थे कि बादशाह के सामने उसे नीचा दिखा दे। और आज जब दरबार में बीरबल मौजूद नहीं था तो उनके लिए सुनहरा वक्त अवसर था। जब किसी की समझ में न आया तो वह दिल में ही दिल में बहुत घबराने लगे। सबने प्रयत्न किया पर किसी से यह चादर ढकने का काम नहीं हुआ। सबने ढकी तो पैर खुला रह गया, तो पैर खुला रह गया तो सर खुला रह गया, वैसे ही सब चलता रहा। अब देखते हैं क्या होता है। अकबर जानबूझकर केवल उन दरबारियों और मंत्रियों को एक एक करके बुला रहे थे। सभी ने बहुत प्रयत्न किए पर कोई भी अकबर के ऊपर वह चादर इस प्रकार न ओढ़ा सके कि सारा शरीर ढक जाए। बादशाह उठकर बैठ गए और बोले, मैं तो समझाता था कि तुम बहुत अक्लमंद हो, परंतु तुम तो कुछ भी नहीं जानते, यह छोटा सा काम भी नहीं कर सकते। एक मंत्री ने डरते डरते कहा, हुजूर, यह चादर ही छोटी है, हम क्या करें? बादशाह ने आदेश किया, बीरबल को बुलाओ। बीरबल बीरबल को तुरंत बुलाया गया। सबने प्रयत्न किया। फिर बादशाह ने क्या बोला कि बीरबल को बुलाओ। जब बीरबल आए तो बादशाह ने उससे कहा, बीरबल, ये सारे दरबारी कह रहे हैं कि हम जो तुमसे सबसे ज़्यादा प्यार करते हैं वह तुम्हारे गुणों के कारण नहीं, बल्कि तुम्हारी हास्य विनोद की बातें सुनकर करते हैं। आज इन्हें दिखा दो कि तुम में क्या विशेषता है। ये चादर हमें उपहार में मिली है, हम चाहते हैं कि हम इससे हमारा सारे, सारा शरीर ढक जाए, मगर ढकता ही नहीं है। बीरबल ने चादर हाथ में लेकर देखी, वो तो सचमुच छोटी थी। फिर बादशाह की तरफ देखते हुआ बोला कि बादशाह सलामत, आप जो चाहते हैं वही हो जाएगा। बादशाह उसकी तरफ देखकर आहिस्ता से मुस्कुराकर फिर कहने लगे, बीरबल, हम इस पलंग पर लेटते हैं, तुम इस तरह हमें उठा दो कि सारा शरीर शरीर का कोई अंग खुला न रहे। बीरबल पलंग के पास आया और थोड़ी देर तक बादशाह को लेटे हुए देखता रहा। फिर आहिस्ता से कहने लगा, हुजूर, यह तो कोई मुश्किल का काम नहीं, परंतु आप कृपया करके ठीक से ठीक से तो लेटिए। अकबर ने पूछा, किस तरह? बीरबल ने कहा, जैसे बच्चा सोता है, घुटने से छाती के साथ लगाकर पैर समेट कर। बादशाह वैसे ही लेट गए। बीरबल ने चा, चादर उनके ऊपर ओढ़ा दी और सारा शरीर ढक गया, पाँव भी सर भी। फिर हंसते हुए कहा, हुजूर, जितनी चादर हो उतने ही पाँव फैलाने चाहिए। अकबर ने बीरबल की तरफ देखकर कहा, कितनी अक्लमंद की बात की तुमने बीरबल, जितनी चादर हो उतने ही पैर फैलाओ। तो किसी ने चादर ओढ़ाने का काम नहीं किया। किसने किया? बीरबल ने ही किया। इस तरह बीरबल अकबर के दरबार में नित नए करिश्मे दिखाया करते थे। आज भी अकबर और बीरबल की बहुत सी कहानियाँ हम उसी शौक से पढ़ते व सुनते हैं। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।